साथ संगत जी प्रेम से कहना धन नरंकार जी एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही चानल पर तो चलिए आज की साखी सुनते हैं साथ संगत जी एक कुमार था जिसका नाम था सोहन सोहन जितना कमाता था उससे उसका घर असानी से चल जाता था सोहन को आदिक धन की चाहा भी नहीं थी वो दिन भर बरतन बनाता तो पहर में बरतन बेचने जाता और शाम को घंटों बासुरी बजाता इसी तरह से सोहन की जिं परिवार वालों ने सुहन के शादी एक सुन्दर सी लड़की सुनंदा से कर दी, सुनंदा जितनी सुन्दर थी उतनी ही शुशील थी, वो पती के हर एक काम में हाथ बटाती, घर भी संभालती, जिससे की सुहन की कमाई अब पहले से काफी जादा बढ़ चुकी थी, दोनों पती पतनी जीवन का भर पूर आनंद ले रहे थे और उनके पडोसी सुहन और सुनंदा उन दोनों को खुश देखकर हमेशा उनसे जला करते थे, उन्हें जलन होती थी के ये पती पतनी दोनों दिन भर मिलकर काम करते हैं, पती प्रति दिन शाम को बासुरी बजाता औ परपतनी गीत गुन-गुनाती रहती थी। उन दोनों में जगणा भी नहीं होता था। अब पडोस की महिलाओं के द्वारा सिखाने पर एक दिन सुनन्दा ने सोहन से कहा। अब करनी होगी। ये सुनकर सोहन बोला हमें ज़ादा कमा कर क्या करना है सुनन्दा। इश्वर ने हमें इतना कुछ दिया है। हम तो इसी मेही संतुष्ट हैं। छोटा ही सही पर हमारा एक अपना घर है। दोनों समय हम पेट भर कर खाना खाते हैं। भगवान की पूजा प पास सब कुछ है। और मैं खुश भी हूँ पर आड़े समय के लिए हमें कुछ बचा कर तो रखना ही चाहिए। अब पतनी के बार-बार समझाने पर सोहन उसकी बात मान गया। बचत करने के लिए अब दोनों पहले से जादा मेहनत करने लगे। सुनन्दा सुभह चार बात तक काम करता। लेकिन फिर भी वो दोनों जादा बचत नहीं कर पाते थे। अब ना तो सोहन पहले की तरह बासुरी बजाता ना ही सुनन्दा उसकी धुन पर गुन-गुनाती। दोनों ने फैसला किया कि अपना सुक चैन खोना उचित नहीं है। उन्हें समझ में आ गई कि बचत का इरादा छोड़ देना चाहिए। अब यहीं सोचकर बचत का इरादा छोड़ कर वो पहले की तरह ही अपनी मस्त जिन्दगी जीने लगे। अब एक दिन सोहन बरतन बेचकर बाजार से घर लोट रहा था। कि अचानक से सोहन की निगहा एक चम-चमाती थैल सोहन ने सोचा ये थैली जरूर किसी की गिर गई होगी। वो थैली के मालिक को ढूंडने लगा। उसने चारों तरफ देखा लेकिन दूर दूर तक उसे कोई दिखाई नहीं दिया। इसलिए हार कर सोहन ने उस थैली को इश्वर का दिया हुआ उपार समझ कर अपने ही पा कुछ बचा कर रखना चाहती थी ना सो इश्वर ने हमें ऐसे आड़े समय के लिए ये उपार दिया है। इश्वर को धन्यवाद करके सोनन्दा ने थैली खोल कर सिक्कों को गिना। थैली में चांदी के पूरे निन्यान वे ये सिक्के थे। दोनों पती-पतनी खुश थे दोनों खुशी-खुशी विचार्व मरश करने लगे। सोनन्दा बोली हमें आड़े समय के लिए ने रख लेना चाहिए। कल को परिवार बढ़ेगा तो हमारे खर्चे भी जादा होंगे। पर सोहन बोला अरे निन्यानवे तो शुब नहीं होता। क्यों ना हम इन सिक्को को सो बना दे फिर इने भविश्य के लिए बचा कर रख देंगे। दोनों जानते थे कि चांदी के निन्यानवे सिक्कों को सो बनाना बड़ा मुश्किल काम है। फिर भी दोनों ने इरादा पक्का किया। सोहन और सुनन्दा पहले सी चार गुना जादा मेहनत करने शाम को देर से घर लोडता फिर बरतन बनाता काम खतम होते होते रात हो जाती और सुनन्दा दिन में बरतन सुखाती और पकाती इस तरह से दोनों ठक कर चूर हो जाती थे। अब सुहन ना बासुरी बजाता ना ही सुनन्दा खुशी के गीत गाती क्योंकि उन दोनों को पडोस या मुहले में भी नहीं जा पाते थे। दिन रात एक करके वो दोनों पैसे जोड रहे थे। पैसे बचाने के लिए उन दोनों ने एक समय का खाना भी छोड़ दिया। लेकिन चादी के वो सिक्के सोन नहीं हो पा रहे थे। अब इसी तरह से लगबग चार महीने रहती हैं और ठके ठके से रहती हैं। किसी तरह 6 महीने बीतने पर उन्होंने 100 रुपए पूरे कर लिए। लेकिन चादी के सिक्के जोडने के चक्कर में सोहन और सुननदा को पैसे जोडने का लालज पड़ गया था। दोनों को भविश्य के लिए 100 सिक्के भी कम लगने ल रखी। पैसा कमाने की धुन में पती पतनी में मामूली बातों पर भी जगडा होने लगा। अगर एक बरतन भी गलती से तूट जाता तो पती पतनी में बहस होने लग जाती। दोनों जगडने लगते। इधर पडोसियों की बेचानी भी बढ़ती जा रही थी। एक पड पडोसन से रहा नहीं गया। वो सुननदा के घर की था लेने के लिए उस पर नजर रखने लगी। एक दोपहर को वो पडोसन सुननदा के घर पर जहा पहुँची। सुननदा बरतन बनाने में व्यस्ट थी। उसने सुननदा से पूछा कि वो पहले की तरह रोज शाम को ग तुन गुनाती क्यों नहीं। पहले तो सुननदा ने बात टालनी चाही लेकिन वो पडोसन कहा मानने वाली थी। सुननदा के मन की बात निकालने के लिए उस पडोसन ने उसे प्यार से कहा। तुम बहुत ठक जाती हो बहन, मेरे पास बहुत समय होता है, अगर तुम कहो त पडोसन जोर जोर से हसने लगी। उसे हसता हुआ देख सुननदा को बहुत गुसा आया। सुननदा ने कहा, अरे किसी की परेशानी पर खुश नहीं होना चाहिए और हसना भी नहीं चाहिए, दूसरों के कष्ट पर हसने वालों को इश्वर पसंद नहीं करते। अब बारी पडोसन की थी। उसने सुननदा से कहा, बहन, तुम दोनों जिस चक्कर में पड़े हो, उसमें पड़ा हुआ इंसान कहीं का नहीं रहता। उसके अच्छे गुण दिरे-दिरे खतम हो जाते हैं। रोज बासुरी बजाने वाला तुम्हारा पती बिना बाद के तुम से खड़ता है। खुशी के गीद गाने वाली सुननदा बासुरी की जगा सिक्कों की खनक सुनना चाहती है। दोनों पेट भर खाना भी नहीं खाते और बहन, तुम किस खुशी और किस भविश्य के लिए काम कर रही हो। सुननदा को पडोसन की बात समझ में आ रही थी। प ये इश्वर का सबसे बड़ा आशिरवाद होता है। तुमने उसे ठुकराया। घर की सुक शानती भी इश्वर का आशिरवाद है। तुमने उसे भी छोड़ दिया। पती पतनी के बीच प्रेम और इश्वर की भगती में दिन बीतना गरास्त जीवन का सबसे बड़ा सु और तुमने तो इस सुख को भी छोड़ दिया इसलिए बेहन अब ये गलती ना करो इश्वर के आशिरवाद को समझो और उसे अपनाओ साथ संगत जी अगर आज की ये साखी आप सभी को अच्छी लगी हो तो चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ साथ संगत जी प्यार से कहना धन नरंकार जी